Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि आप सबको पता ही हमारी INDUSTRIAL RELATION की सीरीज़ चल रही है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे meaning of trade union. Trade union का क्या मतलब होता है? A trade union is an organization of workers that is formed with a view of protecting and promoting the interest of workers. Worker का जितने भी वर्कर्स हमारे होते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन में या जितने भी लेबर्स होते हैं, उनका जो एक हेड होता है उसी को हम लोग ट्रेड यूनियन बोलते हैं। और बेसिकली ट्रेड यूनियन क्यों बनाया जाता है? ट्रेड यूनियन इसलिए बनाया जाता है ताकि जो भी वर्कर्स हैं उनके इंटरेस्ट के साथ हम लोग अच्छे से काम कर पाएँ और जो भी वर्कर्स की ज़रूरतें हैं, डिमांड्स हैं, वो पूरी हो सके। A union is a continuous association of person in industry, whether employer or independent workers, formed primarily for the purpose of the pursuit of the interest of its member of the trade they represent. ये यूनियन जो होता है ना, ट्रेड यूनियन, वो क्या होता है, मैनेजमेंट भी बना सकती है कि जो भी वर्कर्स हैं, वो जितने भी वर्कर्स हैं उसमें से कोई एक पर्सन को ट्रेड यूनियन बना देगी, या जो वर्कर्स खुद होते हैं वो अपने ट्रेड यूनियन खुद ही बना देते हैं। मतलब जितने भी वो वर्कर्स वर्क कर रहे हैं उनमें से उनको जो भी लगेगा कि वो कोई भी पर्सन जो ऐसा है जो उनके इंटरेस्ट के लिए काम कर सकता है, इंटरेस्ट के प्रोटेक्शन के लिए काम कर सकता है, वो उसको क्या करेंगे, ट्रेड यूनियन बना देंगे। और ये बेसिकली किस लिए बनाया जाता है, क्योंकि जो भी हमारे वर्कर्स हैं वो देखने के लिए कि वर्कर्स के साथ कहीं कोई मतलब गलत काम तो नहीं हो रहा है या उनको कोई गलत तरीके की फैसिलिटी तो नहीं प्रोवाइड की जा रही है। मतलब वर्कर्स को बिल्कुल सही सही फैसिलिटी प्रोवाइड कराने के लिए और देखने के लिए कहीं उनका जो भी इंटरेस्ट है उनके साथ कहीं कोई गलत चीज़ें तो नहीं हो रही, या मैनेजमेंट ऐसा तो नहीं है कि वर्कर्स को ज़्यादा काम करवा रहे हैं, सैलरी कम दे रहे हैं या ओवर टाइम करा रहे हैं, उसके पैसे नहीं दे रहे हैं। तो मतलब बेसिकली यही बोला जा रहा है कि वर्कर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो यूनियन बनाई जाती है उसी को हम लोग ट्रेड यूनियन बोलते हैं। होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। फिर भी किसी को कहीं कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much. Please like, subscribe and share my channel. किसी को इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए तो वो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकता है। Thank you.